हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए लाया हूँ एक्सरसाइज फोर फोर बी जो कि डेसिमल फ्रैक्शन की एक्सरसाइज है। इसका आज हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ से लेके क्वेश्चन नंबर नाइन्थ और इसके बाद इसकी नेक्स्ट एक्सरसाइज फोर ई को छोड़ के फोर डी भी सॉल्व करेंगे। ठीक है, इससे प्रीवियस वन वीडियो में मैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके थर्ड तक सॉल्व करता कर चुका हूँ। चलिए आज देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ से। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या कह रहा है, find the difference between 6.8 and 0.685। तो हमें डिफरेंस इसका फाइंड आउट करना है। चलिए देखते हैं फिर हम कैसे इसका डिफरेंस फाइंड आउट करेंगे। तो इसमें से सिंपल से सब्ट्रैक्ट कर देना और कुछ भी नहीं करना है। तो मैंने ये क्वेश्चन पहले ही यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है, ये रहा आपके पास। तो क्या करूँगा मैं, इसको सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। पहले लिखूंगा 6.85 और ये कितना है 0.65685, ठीक है, जिसके नीचे यहाँ पे कोई डिजिट नहीं है तो आप ज़ीरो एज्यूम कर लीजिए और इसको सब्ट्रैक्ट कर लीजिए सिंपल। ये हो गया टेन में से फाइव जाएगा तो फाइव और यहाँ पे बचेगा आपके पास सिक्स और ये होगा सेवन तो ये बचेगा वन और पॉइंट ये आ जाएगा आपके पास सिक्स, ठीक है। तो ये बचेगा सिक्स पॉइंट वन सिक्स फाइव। तो ये इसका क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट भी देख लेते हैं। ये क्या कह रहा है, take out the sum of nineteen point three eight and fifty six point zero two five, then subtract from two hundred point one one one. आपको क्या करना है, इन दोनों का पहले सम फाइंड आउट करना है, फिर जो सम आएगा उसको इसमें से सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो चलिए पहले मैं क्या करता हूँ, इन दोनों का सम आपको फाइंड आउट करके दिखाता हूँ। ये आ गया आपके पास नाइनटीन पॉइंट थ्री एट प्लस देखिए कितना है आपके पास fifty six point zero two five. आपको इन दोनों का सम निकालना है तो ये सम आ जाएगा आपके यहाँ फाइव और ये हो गया ज़ीरो, ये हो गया फोर पॉइंट, इसको ऐड कर लीजिए फाइव और ये मिल गया आपके पास सेवन। तो ये आपको मिल गया seventeen point four zero five. अब इस सम को आपको किस में से सब्ट्रैक्ट करना है, इसमें से। तो two hundred point one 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 minus seventy five point four zero five, ठीक है। इसमें से आप सब्ट्रैक्ट कर दीजिए तो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा इसमें से सिक्स, ये हो गया आपके पास, ये हो गया ज़ीरो, ये हो गया सेवन पॉइंट फोर टू वन, ठीक है। ये आपके पास इसका आंसर मिलेगा, ठीक है, one hundred twenty point one hundred twenty four point seven zero six. तो ये इसका आंसर है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं फिर ऐसे ही। ये क्या कह रहा है, add thirteen point nine five and one point zero zero three एंड रिजल्ट, जो इसका रिजल्ट आया है उसको आपको सब्ट्रैक्ट करना है, उसको आपको सब्ट्रैक्ट करना है सम ऑफ द इन दोनों के सम में से, यानी कि पहले इन दोनों का सम करना है आपको, फिर इन दोनों का सम करना है, फिर जो इसका सम आएगा, इन दोनों का सम आएगा, उसको इन दोनों के सम में से क्या कर देना है, सब्ट्रैक्ट कर देना है। तो चलिए फिर सॉल्व करते हैं। पहला आपके पास कितना है, थर्टीन पॉइंट नाइन फाइव है, थर्टीन पॉइंट नाइन फाइव प्लस कितना है वन, सॉरी ये मैंने यहाँ पे लिख दिया वन ज़ीरो वन लिख लीजिए इसे, ये हो गया ज़ीरो ज़ीरो थ्री पॉइंट मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया, तो ये आपके पास आ जाएगा थ्री देन फाइव नाइन और ये आ जाएगा fourteen point fourteen point nine five three. और अब वैसे ही आप इन दोनों का सम कीजिए, इन दोनों का सम करने के बाद आपको मिल जाएगा नेक्स्ट डिजिट two point seven nine four में सम कीजिए सिक्स पॉइंट टू, ठीक है। तो ये सम कीजिए तो ये आ जाएगा फोर पॉइंट की जगह पॉइंट प्लेस पर आना चाहिए और ऐड करने का सिंपल यही तरीका है, नाइन और सेवन और टू को प्लस कर दीजिए, ये आ जाएगा नाइन और ये आ जाएगा एट, ठीक हो गया। तो ये आपके पास सम मिल गया। अब इसके सम में से ये जो आपको सम मिला है इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, ठीक हो गया। इसमें से इसको कौन ग्रेटर है, ये ग्रेटर है, अगर इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर नेगेटिव आ जाएगा, ठीक है। तो मुझे इसके इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करना है, तो फोर्टीन पॉइंट कितना है, नाइन फाइव थ्री और एट पॉइंट नाइन नाइन फोर, ठीक है। सब्ट्रैक्ट कीजिए, फिर आपको सब्ट्रैक्ट करने के बाद मिलेगा नाइन फाइव नाइन पॉइंट फोर्टीन, ये बचा था इतना, ये बचा आपके पास फाइव, ठीक है, फाइव पॉइंट नाइन फाइव नाइन, ठीक हो गया, ये इसका आंसर है, ठीक हो गया। चलिए फिर नेक्स्ट देख लेते हैं। ये है देखिए, what should be added thirteen point five eight seven to be give eighteen point eighty point three seven five. तो ये आपको ऐड करना है कि आपको क्वेश्चन दिखाना है कि thirty nine point five eight seven में कितना ऐड करें कि रिजल्ट आपके पास क्या मिल जाए, eighty point eighty point three seven five मिले। तो सिंपल सी चीज़ है, आपको क्या करना है, eighty point three seven five में से eighty point three seven five में से आपको thirty nine point five eight seven को क्या कर देना है, सब्ट्रैक्ट कर देना है, तो आपके पास आंसर मिल जाएगा। चलिए फिर सॉल्व करते हैं, ठीक है, चलिए सॉल्व करते हैं तो आंसर हमारे पास क्या मिलेगा देखते हैं उसके बाद। तो ये है आपके पास, चलिए मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ इसको, eighty point three seven five minus thirty nine point five eight seven, ठीक है। चलिए फिर इसको सब्ट्रैक्ट कीजिए और देखिए कि आपको क्या आंसर मिलता है यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए सब्ट्रैक्ट करते हैं, ये मिल जाएगा आपके पास एट, देन मिलेगा एट, देन यहाँ पे मिलेगा सेवन, ये मिलेगा पॉइंट ज़ीरो फोर। ठीक है, ये इसका आंसर हो गया। फिर ये इसका आंसर मिलेगा forty point seven eight eight. ठीक है, ये इसका आंसर है। ठीक हो गया। तो इसके बाद हम नेक्स्ट और दो क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, जो रहे ये इवेल्युएट। ठीक है, आपको कैसे सॉल्व करना है देख लेते हैं। पहले आपको क्या करना है, इस पहले ब्रैकेट को सॉल्व करना है, फिर इस ब्रैकेट को सॉल्व करना है, इसके सब्ट्रैक्ट में से जो आएगा और इसके सब्ट्रैक्ट में से जो आएगा उन दोनों को फिर क्या कर देना है, ऐड कर देना है। ठीक है, तो चलिए फिर सॉल्व करते हैं। अगर किसी को ऐसा सब्ट्रैक्ट करने में प्रॉब्लम हो रही है तो ऐसे भी सब्ट्रैक्ट कर सकता है। Five point eight minus zero point eight और ये आ गया आपके पास, सीधे सीधे मैं यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करूँगा तो ये आ जाएगा फोर पॉइंट सिक्स। ठीक है, और उसके बाद है आपके पास टू पॉइंट नाइन सेवन में से कितना सब्ट्रैक्ट करना है, वन पॉइंट फोर सिक्स टू। यहाँ पे कोई डिजिट नहीं है तो इट मीन्स आप कितना एज्यूम कर लीजिए, ज़ीरो एज्यूम कर लीजिए। तो ये आप, अगर आप इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको मिल जाएगा वन, ये मिलेगा eight zero five one, one point eight zero five zero eight. ठीक है, चलिए फिर ये आ गया आपके पास four point six plus one point five zero eight. ठीक हो गया। इसको ऐड करने के बाद आपको मिल जाएगा, अगर आप इन दोनों को ऐड कर लेंगे, अगर ऐड करने में भी प्रॉब्लम है तो ऐसे लिख लीजिए फोर पॉइंट सिक्स और ये हो गया वन पॉइंट, पॉइंट के नीचे पॉइंट आ जाना चाहिए, ये हो गया five, sorry five zero eight है। ठीक है, इसको अगर आप ऐड करेंगे तो आपको मिलेगा सिक्स पॉइंट वन ज़ीरो एट। ठीक है, ये इसका आंसर है। चलिए फिर नेक्स्ट देखते हैं। ये है आपके पास nine point zero zero four plus three minus two point four six two. तो वही इसमें से आप इसको सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, फिर जो आएगा इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट कर लीजिए, जो आएगा इसमें प्लस कर देंगे। तो अगर किसी को सब्ट्रैक्ट करने में प्रॉब्लम है तो थ्री कितने प्लेस देखिए थ्री हैं तो इसके पीछे तीन जीरोस लगा दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा टू पॉइंट फोर सिक्स टू। तो सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। तो सब्ट्रैक्ट करने के बाद आपके पास ये मिलेगा eight three five point zero, ये इसका आंसर है। यहाँ पे nine point zero zero four plus कितना हो गया ज़ीरो पॉइंट फाइव थ्री एट। अब इन दोनों को प्लस कर लीजिए तो ये मिल जाएगा नाइन पॉइंट फाइव फोर टू। ठीक है, ये इसका आंसर है। ठीक है, चलिए फिर ये तो रही इस एक्सरसाइज की बात। अब चलिए सॉल्व करते हैं round off वाले क्वेश्चन, जो कि है एक्सरसाइज फोर डी में से। ठीक है, एक्सरसाइज फोर डी में से ये रही एक्सरसाइज फोर डी।
ये रही देखिए एक्सरसाइज फोर डी आपके पास ये रही। इसमें एक तो करना है round off और एक निकालनी है सिग्निफिकेंट डिजिट, ठीक है। चलिए पहले मैं round off की बात कर लेता हूँ, फिर सिग्निफिकेंट डिजिट की बात करूँगा। ठीक हो गया। देखिए significant digits का एक रूल है, ये रहा आपके पास। देखिए ये अगर आप एक बार ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। अगर मान लीजिए क्या है कि जो भी डिजिट का आपको सिग्निफिकेंट निकालना है, मान लीजिए ये है, जैसे देखिए एक मिनट के लिए आ, ये रहा, देखिए एक मिनट के लिए ये डिजिट है आपके पास ना, आपको क्या निकालना है, आफ्टर टू डेसिमल प्लेस निकालना है। आप पढ़ लीजिएगा एक मिनट, ऊपर का मैं यहाँ एक्सप्लेन कर देता हूँ। जैसे ये है four point seven seven three eight, आपको कहाँ निकालना है, टू डेसिमल प्लेसेस, ये निकालना है टू डेसिमल प्लेसेस। तो आप देखिए टू डेसिमल प्लेसेस यानी कि सिर्फ यहाँ पे तक निकालना है आपको सेवन थ्री तक। तो ये देखिएगा अगर ये डिजिट, ये ये डिजिट, ये वाली जो डिजिट है ना, ये वाली डिजिट जो है अगर फाइव से ग्रेटर है, फाइव या क्या है ग्रेटर देन ग्रेटर देन फाइव है, तो क्या होगा, इसकी अगली वाली डिजिट में एक प्लस हो जाता है, ठीक है, एक क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। समझ में आई बात। तो ये कितना हो जाएगा, देखिए ये फाइव से ग्रेटर है ना, एट है यहाँ पे, तो आंसर कितना हो जाएगा फोर पॉइंट, आपको टू डेसिमल प्लेसेस तक निकालना है, ये रहा, तो आंसर हो जाएगा इसका वन पॉइंट सेवन फोर, क्योंकि ये एट से ग्रेटर है। यहाँ पे लिखा भी है, देखिए ये लिखा है, इसको एक बार आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। अगर फाइव से लेस है तो फिर नहीं होगा। देखिए ये रहा आपके पास, यहाँ पे अगर फर्स्ट डेसिमल प्लेसेस कह रहा है, ये देखिए यहाँ पे निकालना है, यानी कि आपको ये ये निकालना है ना, यहाँ पे फर्स्ट प्लेस ये रहा, ये सेकंड प्लेस है, ये फर्स्ट प्लेस है। अब देखिए ये थ्री हो गया है, समझ में आ रही बात, ये थ्री है, ये फाइव से ग्रेटर नहीं है, तो ये कितना रहेगा, इतना ही रहेगा, फिर ऐड नहीं होगा। तो कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा, देखिए ये रहा आपके पास फोर पॉइंट फोर पॉइंट कितना हो गया, सेवन हो गया, ठीक हो गया। अगर आपसे कहेगा नियरेस्ट होल नंबर में निकालिए, एक मिनट, इसी को क्या निकालिए, नियरेस्ट होल नंबर में निकालिए, या होल नंबर में कहें तो होल नंबर में देखिए ये नियरेस्ट किसके जा रहा है, नियरेस्ट किसके जा रहा है, फोर पॉइंट सेवन, जैसे round off कर दीजिएगा ये पूरे को, पूरे को हमें क्या करने का निकालना है, ध्यान से सुनिए, ये पूरे को क्या निकालना है, पूरे को निकालना है हमने, आ, कहने का मतलब है कि होल नंबर में निकालना है। एक मिनट ये सोच लीजिए, नियरेस्ट यूनिट यानी कि कहने का मतलब होल नंबर में, तो फोर चार रुपये तिहत्तर पैसे है, किसके नियरेस्ट है, इतना पैसा मान लीजिए, तो ये फाइव के नियरेस्ट ही तो है, फाइव के नियरेस्ट ही तो है, तो ये रहा आपके पास कितना हो गया, आ, कहने का मतलब ये पूरे को आप round off करके क्या लिख सकते हैं, फाइव लिख सकते हैं। चलिए फिर इसी पे बेस हम क्वेश्चन कर लेते हैं। इस रूल को आप पहले पढ़ लीजिएगा। फिर ये देखिए यहाँ पे मैंने कहा ना ये कितने से, अभी कितने से ग्रेटर है, फाइव से ग्रेटर है ना, इसको निकालना है नियरेस्ट टेन, टेन प्लेस का कहने का मतलब ये रहा आपके पास, ठीक है। तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, ज़ीरो पॉइंट पॉइंट वन, ये इसका आंसर हो गया। इसमें क्या हो जाएगा, वन प्लस हो जाएगा। समझ में आई बात। चलिए ये वाला भी देख लेते हैं। फिर यहाँ भी वही केस है, ये देखिए ये फाइव से ग्रेटर है तो इसमें क्या कर दीजिए, वन प्लस कर दीजिए, ठीक हो गया। ये वाला प्लेस क्या है, वन से ग्रेटर है तो इसमें क्या कर दीजिए, मतलब फाइव से ग्रेटर है तो इसमें क्या कर दीजिए, वन प्लस। अगर ये फाइव से लेस होता तो इसमें क्या करते, वन नहीं ऐड करते, तो ये कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट सिक्स।
ये इसका आंसर हो गया। चलिए फिर नेक्स्ट देख लेते हैं। अब यहाँ क्या करना है, थाउजेंड प्लेस पे करना है, ठीक हो गया। तो देखते हैं फिर यहाँ पे कितना हो जाएगा, देखते हैं अब इसका ये वाला प्लेस देखते हैं, ठीक हो गया। ये देखिए यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पे क्या हो गया देखते हैं। ये फिर आ, क्या है, फाइव से ग्रेटर है तो इसमें क्या हो जाएगा, वन प्लस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा, फाइव जीरो पॉइंट सिक्स थ्री हो जाएगा। और ये वाला देखिए फिर आप, ये कितना है आपके पास, ज़ीरो, क्या कहते हैं, ये है आपके पास zero point zero six five, तो फाइव है, तो कहने का मतलब क्या है कि इसमें क्या हो जाएगा, वन प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन, ठीक है, ये रहा। अब देख लेते हैं होल वाला, ठीक हो गया। होल वाला मैंने आपसे कहा था ना होल नंबर में करना है, मतलब पूरा round off करना है, ठीक हो गया। तो ये है देखिए फोर चार रुपये तिरासी पैसे होल नंबर में है, मतलब कहने का मतलब पूरे को round off. अगर आप मार्केट में कोई सामान लेने गए, आपका मान लीजिए बिल बना फोर रुपीज़ एक मिनट एटी थ्री पैसा, तो आप एटी थ्री पैसा तो ला नहीं सकते वहाँ पे, ठीक हो गया। तो पूरे को round off करने के लिए आपको कितने रुपीज़ देने पड़ेंगे, बुक के ऊपर लिखा हुआ है या कोई भी लिखा हुआ है, मान लीजिए सिंपल सा आ, एक चॉकलेट था उसके ऊपर लिखा है फोर रुपीज़ एट्टी थ्री पैसा, तो अब एट्टी थ्री पैसा तो चलता नहीं है, तो ये कितना हो गया round off करके सीधे सीधे फाइव हो गया, ठीक हो गया। अब देखिए ये वाला देखिए, एक बुक के ऊपर लिखा है four hundred and fifty one rupees और कितना लिखा है four nine nine eight nine four three, यानी कि इतना पैसा लिखा हुआ है। अगर आप इसको round off करेंगे तो आपको पूरा कितना देना पड़ेगा, कितना देना पड़ेगा, पूरा होल नंबर में कन्वर्ट करना है, तो ये कितना हो जाएगा फोर फिफ्टी टू, इतना ही तो होगा पूरा round off करके। अब आप इसको ये तो कह नहीं सकते कि मैं फिफ्टी मतलब कहने का मतलब फिफ्टी टू ही तो देंगे, यानी कि ये एक ही रुपया तो आप काउंट करेंगे, तो ये एक नंबर ऐसे समझ लीजिए, ठीक है। चलिए फिर अब देख लेते हैं ये वाला क्वेश्चन, ये है आपके पास। नेक्स्ट देखिए ये है, सिंप्लीफाई करना है आपको नियरेस्ट हंड्रेड प्लेस, तो ये आपके पास है, देखिए ये कितना है twenty two point three five into one point two, अगर आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना ही रहेगा, तो ये फाइव से ग्रेटर तो है नहीं, तो ये आंसर कितना आएगा इसका, इतना ही आएगा, ठीक है। ठीक है, बात समझ में आई बात। यहाँ तो मतलब कहने का मतलब है फाइव से ग्रेटर है नहीं, तो ये आंसर क्या रहेगा, इतना ही रहेगा, ठीक हो गया। यहाँ पे कोई डिजिट तो है नहीं, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं फिर। अब देखिए ये वाला, इन दोनों को आपने मल्टीप्लाई करा, ये आया, आपको हंड्रेड प्लेस पे करना है, यानी कि ये वाला थर्ड प्लेस, ये हो गया वन टू हंड्रेड, ठीक हो गया। तो ये वाला देखिए वही मैंने अभी कहा ना, ये वाली, ये वाला जो डिजिट है, ये वाले के बाद का जो डिजिट है ये क्या है, सेवन है, जो फाइव से ग्रेटर है। तो इस वाले में आप कितना प्लस कर देंगे, इस वाले में आप कितना प्लस कर देंगे, वन प्लस कर देंगे, ठीक हो गया। तो आपके पास आंसर क्या हो जाएगा, वन पॉइंट, देखिए फाइव से ग्रेटर है ना, सेवन है यहाँ पे, तो कितना आ जाएगा वन पॉइंट वन पॉइंट कितना हो जाएगा टू सिक्स, ये इसका आंसर हो गया। चलिए फिर अब बात कर लेते हैं सिग्निफिकेंट डिजिट की। सिग्निफिकेंट डिजिट को सॉल्व करने से पहले मैं आपको इसका तरीका बता देता हूँ कि कैसे सिग्निफिकेंट डिजिट काउंट करते हैं। ये इसके कुछ रूल हैं, देखिए कैसे हम काउंट करेंगे, ठीक है। ये जैसे आपको दे रखा है, अलग अलग कंडीशन दे रखी है। देखिए five zero two, five zero two में कितनी सिग्निफिकेंट डिजिट है, तो काउंट करिए, आपको कितनी दिख रही है, थ्री दिख रही है, दिख रही है नहीं दिख रही है। अब देखिए फाइव फिफ्टी पॉइंट टू है, तो इसके पॉइंट यहाँ से लेके यहाँ तक काउंट करिए, पॉइंट मतलब कहने का मतलब है पॉइंट को एक मिनट नेग्लेक्ट करिए तो टोटल डिजिट कितनी है आपकी, थ्री है। अब देखिए यहाँ भी अगर मैं ऐसे भी लिख दूँ, जैसे फिफ्टी पॉइंट जीरो टू लिखूँ तब भी थ्री है, fifty five point zero two लिखूँ तब भी थ्री है। अभी देखिएगा गेम, एक मिनट इसका देखिएगा हम। अब मैंने क्या कर दिया, पॉइंट को इधर प्लेस कर दिया, तो पॉइंट के बाद के डिजिट देखिए, ये ये वाले, इसको मत काउंट करिएगा आप, इसको मत काउंट करिएगा। तो ये कितना हो गया, फाइव जीरो टू में कितने हो गए, कितने हो गए, ये हो गए, कहने का मतलब है थ्री। अगर मान लीजिए पॉइंट यहाँ लगा होता, पॉइंट यहाँ लगा होता तब तो मैं इसको कितना काउंट करता, तब भी मैं इसको कितना काउंट करता, थ्री काउंट करता। लेकिन अब पॉइंट यहाँ पे आ गया तो यहाँ जीरो से नहीं काउंट करूंगा, ध्यान रखिएगा, अब यहाँ से नहीं काउंट करूंगा, अब क्या करूंगा, यहाँ से काउंट करूंगा। ये कितने हो जाएंगे, थ्री। अब देखिए इसमें देखिए आप कहेंगे आप इसको फोर क्यों नहीं काउंट किया, यहाँ से काउंट करना चाहिए था। नहीं, इस जैसे जीरो सेवन लिखा जाए ना, कहीं पे जीरो सेवन लिखा जाए तो क्या पढ़ा जाएगा, उसे पढ़ा तो सेवन ही जाएगा। जैसे जेम्स बॉन्ड का नंबर है जीरो जीरो सेवन, तो आप इसको कितना काउंट करेंगे, सेवन ही तो काउंट करेंगे। तो वैसे ही यहाँ पे देखिए सिग्निफिकेंट डिजिट कितने हैं, इनको काउंट करिए। ये देखिए फाइव जीरो टू, यानी कि अगर इसके आगे एक जीरो और होता फिर पॉइंट लगा होता तो फिर उसकी भी कोई वैल्यू नहीं थी। तो यहाँ पे कितनी है देखिए, एक दो तीन, यहाँ पे कितनी सिग्निफिकेंट डिजिट है, तीन सिग्निफिकेंट डिजिट है। अब देखिए यहाँ, यहाँ देखिए एक मिनट, अब यहाँ पे डिजिट है, अगर जीरो, अगर जीरो होता तो फिर हम क्या कहते हैं, फिर क्या कहते हैं, फिर वही कहने का मतलब कितने काउंट करते हैं, तीन ही काउंट करते हैं। लेकिन यहाँ से देखिए कितने हैं, वन टू थ्री फोर, इसको नहीं काउंट करूंगा, जीरो है क्योंकि ये कितना हो गया, एक दो तीन चार, तो यहाँ पे कितने हो गए, चार। अब देखिए ये इधर को काउंट किया जाएगा, आगे की तरफ नहीं काउंट किया जाएगा। देखिए अब ये कितना है, फाइव जीरो टू है, फाइव जीरो टू का कहने का मतलब कितने, फाइव जीरो टू पॉइंट जीरो, तो टोटल काउंट होंगे यहाँ से लेके यहाँ तक, तो कितने हो गए, फोर। समझ में आई बात। ये भी कितने हो गए, फोर। फिर से देख लेते हैं, देखिए इसमें होंगे तीन, इसमें भी कितने होंगे तीन, इसमें भी कितने होंगे तीन। अब यह इसको मत काउंट करिए पॉइंट की इस साइड को, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड को, लेफ्ट हैंड साइड वाले नहीं काउंट करूंगा। तो कितना हो गया फाइव जीरो टू, कितना है फाइव जीरो टू में कितने हैं, थ्री हैं, और ये कितने हो गए, इसको भी नहीं, यहाँ मैंने कहा था इधर की साइड वाले नहीं काउंट करते हैं। फिर उसके बाद अगर यहाँ पे वन होता तो काउंट करते, मेरी बात ध्यान से सुन लीजिए, अगर यहाँ पे वन टू थ्री लिखा होता तो काउंट करते, जीरो होगा तो नहीं काउंट करेंगे। ये हो गया थ्री। यहाँ देखिए अगर यहाँ पे वन लिखा होता या टू कोई भी डिजिट होती तो इसको काउंट करते, अभी नहीं काउंट करेंगे क्योंकि जीरो लिखा हुआ है। ठीक हो गया, कितना हो गया फाइव जीरो टू जीरो, तो यानी कि कहने का मतलब हो गया फोर। यहाँ पे पॉइंट के बाद अगर जीरो हो वन हो तो काउंट होगा हमेशा, तो ये कितने हो गए फोर हो गए, और वैसे ही यहाँ भी कितने हो गए फोर हो गए। चलिए फिर इसमें देख लेते हैं आप कितने सिग्निफिकेंट डिजिट है, अभी आपको पता लग जाएगा, आप खुद ही बताइए कितना है, फाइव थ्री पॉइंट जीरो सिक्स। मैंने कहा था कि इस साइड को तो काउंट करते हैं, इधर को नहीं काउंट करते, तो अभी कितने हो गए टोटल चार हो गए। देखिए अब यहाँ पॉइंट है तो इधर वाले काउंट करेंगे, इसके पीछे वाले नहीं करेंगे, नहीं हो, नहीं करेंगे। देखिए थर्टी फाइव कितने हो गए टू। अब देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक के सब काउंट होंगे।
One two three four five, तो ये कितने हो गए, फाइव हो गए, ठीक है। यहाँ भी काउंट होंगे, नाइनटीन पॉइंट कितना है, नाइनटीन पॉइंट जीरो है, तो कितने हो गए, थ्री हो गए, ये रहा, ठीक है। अगर किसी को डाउट हो तो इसको एक बार अच्छे से पढ़ ले वो, ठीक है, थ्री हो गए। अब देखिए मैंने कहा था यहाँ पे अगर डिजिट होता वन टू थ्री, अगर वन टू लिखा होता तो चार हो जाते, लेकिन इनको काउंट नहीं किया जाएगा, सिर्फ यहाँ पे कितने होंगे, टू होंगे सिग्निफिकेंट डिजिट। बात समझ में आई, यहाँ पे सिर्फ टू होंगे। अगर यहाँ पे लिखा होता वन थ्री सिक्स टू तो फोर हो जाते, ठीक है। अब देखिए पहले इन दोनों का प्रोडक्ट करिए, प्रोडक्ट करने के बाद कितना आया, टू कितना आया, टू पॉइंट फाइव टू आया, मैंने पहले ही मल्टीप्लाई कर रखा है। अगर किसी को मल्टीप्लिकेशन में प्रॉब्लम हो तो वो प्लेलिस्ट में जा करके वहाँ देख सकता है, मैंने इससे पहले मल्टीप्लिकेशन की वीडियो वहाँ पे बनाई हुई है, ठीक हो गया। अब देखिए इसमें कितनी सिग्निफिकेंट डिजिट है, इसमें सिग्निफिकेंट डिजिट कितनी है, इसमें तीन सिग्निफिकेंट डिजिट है। समझ में आई बात या नहीं आई, ठीक हो गया। अब वैसे ही यहाँ इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन आया टू, तो कितने सिग्निफिकेंट डिजिट हैं, एक ही तो सिग्निफिकेंट, एक ही तो आया टू, तो इसका आंसर कितना हो गया वन। अब देखते हैं यहाँ, यहाँ कितना है, देखिए इसको डिवाइड करना है, डिवाइड करने में अगर किसी को डाउट है तो 3.6 इंटू कितना है 0.12, आप क्या करिए 100 से न्यूमरेटर और 100 से डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये हो जाएगा 360 डिवाइडेड बाय 12। तो इसको आप डिवाइड करेंगे तो ये कितने टाइम कैंसिल होगा, 30, तो कितने सिग्निफिकेंट डिजिट हैं, 2। अब देखिए यहाँ ये देखिए इसने पहले इसमें बताइए कितने सिग्निफिकेंट डिजिट हैं, ये वाले में बता रहा हूँ जीरो पॉइंट जीरो फाइव तो वन है, जीरो पॉइंट फोर में कितना है, इसी को काउंट करेंगे, फोर में भी कितना है, वन है जी। यहाँ देखिए जीरो पॉइंट सिक्स वन, तो पॉइंट के बाद वाले काउंट करिए, सिक्स वन में कितने हैं, टू हैं। मैंने कहा था देखिए four point one, four point one में कितने हैं, कितना हो गया, इसमें हो गए टू। अब यहाँ देखिए यहाँ कितने हो गए सेवन पॉइंट जीरो, मैंने कहा ना इधर को लगे होंगे पॉइंट के बाद जीरो होगा तो उसे काउंट नहीं करेंगे। अगर डिजिट आ जाएंगे यानी कि जिसे हम होल नंबर्स कहते हैं, अगर यहाँ होल नंबर्स के फॉर्म में वन टू थ्री फोर कुछ भी आ, जैसे यहाँ तीन काउंट करेंगे, यहाँ कितने काउंट करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, तो फाइव काउंट करेंगे। अगर यहाँ पे अगर जीरो जीरो लगा होता, एक मिनट यहाँ देखिए यहाँ जीरो जीरो लगा होता, ध्यान सुनिए, तो ये कितने हो जाते, फिर ये कितने, यहाँ भी जीरो होता, यहाँ भी जीरो होता, यहाँ भी जीरो होता और यहाँ भी जीरो होता, तो कितना होता, फिर इन दो को काउंट करते हैं हम, इसको भी नहीं काउंट करते, तो ये हो जाता दो। और अगर यहाँ पे लगा हुआ है तो काउंट किसको करेंगे, सभी को काउंट करेंगे, ठीक हो गया। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel.